और चलिए अब सीधा आपको लिए चलते हैं उत्तरपरदेश के लखनव क्योंकि उत्तरपरदेश में विधान सभाचुनाव है और उससे पहले तमाम राजनितिक दल फिलहाल प्रचार पर फोकस कर रहे हैं और प्रदेश बीजुपे की बात की जाए तो प्रचार रथ रवा कि हमारे सामने आधन मोदी जी ऐसा नित्रत है राज के अंदर एवी जी ऐसा नित्रत है गरीबों के कल्यान के लिए भ्रश्टा चार जो नारा दिया था वह समप्त किया गुंडागर्दी समप्त किया है मैं आपके बीच में आया हूँ फिर आपका आसिरवाद इसने हम सब को प्राप्तो और पुना सरकार मनाएंगे और सरकार मना कर कुना गरीबों की सेवा करना यहीं जीवन का लग्ष है हम सब का मकसद है बहुत बहुत थाज़वाद भारत माता की जाए बंदे मात्र है मैं इसी कड़ी में अपने उत्तर प्रदेश के एसरची पुक्पंट्री आदनी केशो जी से आगरा करूगा की प्रचार सुभारम के आउसर पर हम सब को संबोधित करें बारत माता की जैज़ आदनी मुक्पंट्री आदनी योगी आधित्नाज जी हमारे प्रदेश सभ्याट्स किमान चतन्देव जी हमारे केजरी मंत्री और उत्तर प्रदेश चुनाव के साफ्रवादी आदनी अंडाक ठाकूर जी हमारे गोविन नायन सुकला जी और सभी जन के साथ ही आज भारती जन्ता पार्टी का प्रचार रच जो हमने किया है वाज जन जन को बताने को जन जन तक पहुचाने को आज प्रचार रच जाने के पहले मैं इतना कहना चाहता हूं कि भात्वा की जग से आदनी योगी आदितनार जी के लेक्रिक में हमाजी सरकार बनी है तो प्रगती हुई तो किसकी किसानों की प्रगती किसकी हुई नौजवानों की प्रगती किसकी हुई महिलाओं की प्रगती किसकी हुई गाओं की प्रगती किसकी हुई जिनकी जरूर सब्सक्राइब को माफ rat kiska होगा को घुनढघ्री करने वाले कभजा करने वालों का और प्रगती हुई मेरे प्रदेश की और अब जब से भाजपा सरकार है अब जब से भाजपा सरकार है अब पलायन करने करवाने वालों का पलायन हो रहा है अब कोई माई का लाल पलायन नहीं करवा सकता उस्तर प्रदेश के किसी नागरिक का भारती जंता पार्टी की जो सरक करने के बीगारे हैं उसलिए इसलिए मंब अधरुप्यान करने करने को मच्बूर हुए तरचार करने यूप डून साने वाले इसलिए यूपी करकार ơi एक बात बार हनु उसरकार इसलिए मैं आप सब लोगों से याँ प्रचार रस्तों हमारा जा रहा है पांच साल की उप्लब्दियों को ले करके जा रहा है सपा बस्वा के कारकाल में हुई गुंडागर्दी की जानकारी लोगों तक फिर से पहुंचाने जा रहा है इसलिए उत्रप्रदेश ने मन ठाना है फिर से भाजबा की सरकार बनाना है वादो दर्वाद मैं इस समसर पर अपने हुद्टर कुदेश की एससी मुखंत्री आदरी यह दिया इतना जित्यादा कुना कि हम सब्सक्राइब मेरिया के बंद्रों को समभदित करें मानी मुखंत्री आज के इस कारिक्रम में मंच पर उबस्तिक प्रदेश के हमारे कर्मठों लोग प्रियांध्यक्स है मान्य स्वतंदर देश सिंटी प्रदेश की चनाव के सवपरभारी केंद्रिय मंत्री मान्य सियंवराग ठाकुर जी प्रदेश सरकार में मेरे मरेश्ट सह्यूद अभु मुख्य मंत्री सिर्केश्व परसाद मौले जी देश के महा मंत्री सिगोविंद नैण सुगल जी और उपस्तित सथी पायो बहनों मीडिया के मित्रों भारती जन्ता पार्टी चार सो तीन गिधान सवा छेत्रों में आज अपने चुनाव परचार अभियान को इस बेन के माध्यम से आगे बढ़ाने के एक नए कारिक्रम को लॉंच कर रही है मैं सौसर पर आप सब काहिले से अविनंदन करता हूँ भारती जन्ता पार्टी ने डवलिंजन की सरकार ने जो कहा सुग करके दिखाया आपने और प्रदेश की 25 करोड की आवादी में देखा है कि 2017 के पहले प्रदेश में प्यापारी, संब्रांद नागरिक और सामाने नागरिक पलायन करते थे प्रदेश की प्रगती अवरूप हो गई थी लेकिट 2017 की बाद अब राधी पलायन कर रहे है प्रदेश प्रगती के एक नए प्रतिमान स्तापित करते हुए आज बेश की अग्रणी अर्थविवस्ता की रूप में प्रदेश की 25 करोड जनता के जीवन में खुसाली नाने की जिस नए अभियान के साथ आगे बढ़ी है यह दवलिंजन की सरकार का लाथ बात उसमस्ट हम सब को दिखाई दे रहा है सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास और सब के प्रियास का एक पुदिफल प्रदान मंत्री मोधी जी के मूल मंत्र को अंगिकार करते हुए भारती जनता पार्टी की डवलिंजन की सरकार गाओं के विकास के लिए गरीब के उत्थान के लिए किसानों के जीवन में फुसाली लाने के लिए नौजवानों के रोजकार के लिए और मात्प्सक्ति के सुरक्सा के लिए पूरी प्रतिवदता के साथ कारे कर रही है हमने जो कहा सो करके दिखाया हमने विकास सब का किया लेकिन तुष्टी करन के लिए कोई जगए नहीं इस संकल्ब के साथ हम लोग आगे बढ़े हैं और एक बार फिर से प्रदेश की जनता जनारदन का स्रीबात प्राप्ट करने के लिए जब हमारा ये प्रचार अभिहान प्रारब वोड़ा है इंदर देव भी अपनी किरपा हम सब पर वरसात के रूप में कर रहे हैं मैं इस उसर पर आप सब का एक बार फिर से अभिनंदन करता हूँ और इस परचार अभिहान के सुभारब के उसर पर भारती जनता पार्टी के इंस सभी लाखों कारेकरताओं को अपनी सुपकानाे देता हूँ और आप सब के प्रतिवि अपनी मंगल में सुपकानाे बेक्टि करते हैं जनता जनारदन के आश्रिवाद की इस अपेक्सा के साथ इस प्रकार अभिहान का सुभारम में हम लोग कर रहे हैं भन्यबाद जैहिंद भारत माता की तो लखनो से लाई तस्वीरे इस समय हम आपको दिखा रहे हैं बीज़िपी का प्रच्वार रत जिसका शुभारम यहाँ पर सीएम योगे आदितनात के और से हरी जंडी दिखा कर किया जा रहा है बीजिपी का जंडा दिखा कर किया जा रहा है तस्वीरों में आपके सामने हैं सोच इमानदार और कम भी तहाशा यहाँ देख सकते हैं प्रच्वारत रवाना कर दिया गया है सीम योगी आदितेनाथ के साथ यहाँ पर केंद्रिय मंतरी आनुराग ठाकुर और बड़े नीता मौझूद है और इस वरान सीम योगी आदितेनाथ ने ये भी कहा कि बीजिपी पीम दरी द्रमूदी की द्वारा दिये गए मूल मंतरे सबका साथ सबका विकास के भाव पर आगे बढ़ रही है ये तस्वीरे आपको हम दिखा रहे हैं लखनाव से सिधी लाइफ तस्वीरे इस समय आपके सामने हैं जानकारी देदे कि उतरपरदेश में विधान सभा चुनाव होने हैं और विधान सभा से पहले सियासी मौहौल इस समय काफी जादा गरव है जी हां और आप देख सकते हैं बीज़े पे के और से प्रचारत को रवाना कर दिया गया तो BGP की और से प्रचारत को यहां रवाना किया गया है UP में BGP का प्रचारत रवाना जो की उतरप्रदेश की जगा-जगा जाएगा और BGP की और से जो भी जनहित के कारे किये गए हैं उन्हें लेकर जन्नता तक संदेश पहुँचाएगा ये तस्वीरे इस समय आप देख रहे हैं कब्रयावी तक पर ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं लखनाओं ससीधी लाइफ तस्वीरे आप देख सकते हैं CM योगी आदितेनात ने जंडी दिखाकर यहाँ पर BJP के प्रचारत को रवाना कर दिया है इसके अलावा यहाँ पर BJP के बाकी बड़े नीता भी मौझूद रहे तो BJP के बाकी बड़े नीता भी यहाँ पर मौझूद है केंद्रे मंत्रे अनुराग ठाकूर के साथ ही यहाँ पर BJP के तमाब बड़े दिखज नीता यहाँ पर मौझूद है और उनकी और से भी यहाँ पर प्रचारत को रवाना किया गया और उसे पहले जनता को संबोदित भी किया गया वर्चल तरीके से सेम योगी आदिते नाथ ने हरी जंडी दिखाई है प्रचारत ये प्रचारत उतर प्रदेश के हरे कोने में जाएगा और बीज़ेपे के और से जो जनहित के काम किये गए हैं उन्हें लेकर आम जनता को जागरुक करेगा आम जनता तक ये जानकारी देगा इजोरान सेम योगी आदिते नाथ ने कहा कि प्रदेश बीज़ेपे पीए नरेदर मोही के और से लिए गए मूल मंत्र सबका साथ सबका विकास पर चल रही है